बिहार विधानसभा की बजट सत्र की कार्यवाही के दौरान RJD विधायक भाई वीरेंद्र ने बंगाल चुनाव पर प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि बंगाल में RJD पूरी तरह ममता बनर्जी के साथ है और जरूरत पड़ने पर तेजस्वी टीएमसी के लिए चुनाव प्रचार में भी हिस्सा लेंगे।
का अगर साथ अगर नहीं देते हैं तो बहुत बड़ा पाप। सबसे बड़ी चीज है कि टीएमसी जो है सांप्रदायिक शक्तियों से लड़ाई लड़ रही है। अगर हम उसका साथ नहीं देता है देते हैं तो निश्चित रूप से आने वाले दिनों में देश की जनता कहेगी जो सांप्रदायिक दंगा करने वाले लोग से लड़ने वाली महिला है, शेरनी है, उसका अगर साथ अगर नहीं देते हैं तो बहुत बड़ा पाप होगा। हम लोग इसलिए फैसला लिया है कि सांप्रदायिक शक्तियों का पैर बंगाल में जमे नहीं, इसके लिए ममता दीदी के साथ हम लोग।
आपको बता दें कि कांग्रेस ने RJD से यह अपील की थी कि बंगाल चुनाव में नेता प्रतिपक्ष TEJASWI YADAV दीदी की टीएमसी के साथ मिलकर चुनाव प्रचार न करें। बढ़ते अगली खबर की तरफ, शराबबंदी कानून के उल्लंघन मामले में विपक्ष के निशाने पर आए मंत्री सूरत राम सूरत राय के भाई हंसलाल राय की गिरफ्तारी की कवायद अब तेज हो गई है। मुजफ्फरपुर पुलिस ने मंत्री के भाई समेत 10 आरोपियों की गिरफ्तारी वारंट के लिए कोर्ट में अर्जी दी है। आपको बता दें कि इस मामले को लेकर लगातार सरकार की फजीहत हो रही है। TEJASWI YADAV लगातार इस मामले में कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। वहीं, वहीं मंत्री की बर्खास्तगी की मांग पर पूरा विपक्ष लगातार हंगामा कर रहा है। बिहार के राजनीतिक दलों को एक झटका लगा है। दरअसल राज्य में होने वाले पंचायत चुनाव में कोई भी प्रत्याशी राजनीतिक दल का नाम या उसके झंडे और सिंबल का इस्तेमाल नहीं करेगा। इसे लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने गाइडलाइन जारी की है। आयोग ने कहा कि बिहार में पंचायत चुनाव दलीय आधार पर नहीं हो रहा है और अगर ऐसे में कोई उम्मीदवार राजनीतिक दल का नाम या उसके झंडे की आड़ में चुनाव प्रचार करते हुए पाया गया तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। रुक करते हैं झारखंड की तरफ। झारखंड विधानसभा की कार्यवाही के बाद कांग्रेस और BJP विधायक आमने सामने हैं। सदन के बाहर दोनों ने एक दूसरे पर गंभीर आरोप लगाए। दरअसल सदन की कार्यवाही के दौरान कांग्रेस विधायक ने देवघर की स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए वहां के सिविल सर्जन को आरएसएस का एजेंट बताया था और इससे नाराज BJP विधायक भानु प्रताप शाही ने कांग्रेस विधायक को ही आईएसआई का एजेंट बताया। इसके बाद सदन से बाहर निकलकर कांग्रेस विधायक ने भानु प्रताप शाही को उग्रवादी बताते हुए कह दिया कि उनकी जगह सदन नहीं बल्कि जेल होनी चाहिए।
प्रमाण है। हम लोगों ने कहा कि इसका जांच एनआईए से सरकार करा ले कि इरफान अंसारी आईएसआई का स्लीपर सेल का झारखंड का एजेंट है।
भानु प्रताप शाही जो है ना, ये झारखंडी उग्रवाद है। ये उग्रवाद फैलाता है और सबसे बड़ा लुटेरा।